नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel new ideas YT में। गाइस, आज हम आपके रिकमेंडेशन पर जो O Level का पहला पेपर है जिसका कोड है m1r5 और पेपर का नाम है information technology tools and network basics. इसका जो syllabus है कि आपको कौन-कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं जो आपके syllabus में है, पहली बुक में है, पहले पेपर में है, जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। हम लोग आज उसके बारे में बात करने वाले हैं, यानी कि m1r5 का जो syllabus है उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। सो गाइस, आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा कि ये m1r5 और ये m1r4 इसका क्या चक्कर है, आखिर R5 और R4 में क्या अंतर है और आपको कौन सा पढ़ना है, R5 पढ़ना है या फिर R4 पढ़ना है। तो इसका बिल्कुल सिंपल सा इलाज है। इलाज ये है कि अगर आपने O Level में एडमिशन 2020 में लिया है, चाहे आपने जनवरी में लिया हो या फिर आपने जुलाई में लिया हो, अगर आपने 2020 में किसी भी महीने में किसी भी डेट को लिया है तो उस केस में आपको सिर्फ और सिर्फ R5, चाहे वो आपका m1r5 हो, m2R5 हो, m3R5 हो या फिर m4R5 हो, कहने का मीन्स ये है कि आपको R5 वाले पेपर अटैम्प्ट करने हैं, उनकी तैयारी करनी है। लेकिन अगर आपका रजिस्ट्रेशन 2020 के पहले का है, यानी कि आपने जो है 2019 में या फिर 2018 में, 17 में, 16 में, 15 में, यानी 2020 से आपने पहले रजिस्ट्रेशन कराया है, एडमिशन आपने लिया है O Level में, तो आप लोग R4 या फिर R5 में से किसी का भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। कहने का मीन्स क्या है? कहने का मीन्स ये है कि फॉर एग्जांपल आपने m1r4 और m2R4 clear कर लिया था एग्जाम्पल के तौर पर, और आपके जो बचे हुए पेपर हैं आप समझ नहीं पा रहे हैं कि आपको R5 में देना है या फिर R4 में देना है, तो आप लोग चाहें तो R4 में या फिर R5 में एग्ज़ाम दे सकते हैं, जो आपको सही लगे। लेकिन जिनका रजिस्ट्रेशन 2020 में हुआ है वो लोग इन पेपर की तैयारी करेंगे। वो लोग किसकी तैयारी करेंगे? इन पेपर की जिसका कोड है R5 वाला, ठीक है। R5 वाले पेपर आपको तैयार करने हैं, जबकि जो ओल्ड वाले हैं वो लोग R4 या R5 में से किसी को भी चुन सकते हैं जो उनको ईजी लगे, ठीक है। चलिए देन इसके बाद अब हम बात करते हैं कि आपको पहला जो पेपर है IT tools and network basics, इसके अंतर्गत आपको कौन-कौन से चैप्टर्स और टॉपिक्स को पढ़ना है। सो ये देखते हैं। तो ये रहा इसके नीचे syllabus, ये तो प्रोफॉर्मा है एंड ये ठीक है। और ये देखिए ध्यान से, ये इसमें आपको मार्क्स नहीं मिलते, ध्यान दीजिएगा। जो आपका O Level पेपर होता है इसमें आपके मार्क्स नहीं मिलते हैं बल्कि ग्रेड मिलते हैं। मैंने आपको इसके बारे में वीडियो के माध्यम से समझाया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग इस syllabus को जल्दी से ओपन कर लेते हैं। syllabus कहाँ चला गया, हम्म, जी हाँ, ठीक। तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा मॉड्यूल यूनिट, और आपको यहाँ पर बताया गया है कि जो चैप्टर है उस चैप्टर में से अधिकतम आपके एग्ज़ाम में कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आप इसको यहाँ से देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल जो आपका पहला चैप्टर है और दूसरा चैप्टर है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर और ऑपरेटिंग सिस्टम, इसमें से आपके एग्ज़ाम में अधिकतम 10 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जबकि जो आपका वर्ड प्रोसेसिंग है यानी कि लिब्रे ऑफिस राइटर, इससे अधिकतम 20 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जबकि कैल्क से 20 नंबर के, इम्प्रेस से 20 नंबर के, और भी आपको यहाँ पर दिए गए हैं चैप्टर, उनके सामने यहाँ पर नंबर दिए गए हैं कि आपके एग्जाम में अधिकतम कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब हम बात करते हैं detail syllabus of M1R5। तो जो पहला चैप्टर है उसका नाम है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर। यहाँ पर आपको कंप्यूटर का परिचय यानी कि कंप्यूटर क्या होता है, कौन-कौन से IT गैजेट हैं, कंप्यूटर क्या है और इसके एप्लीकेशन क्या हैं, ठीक है, हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, सीपीयू क्या है, इनपुट डिवाइस क्या है, आउटपुट डिवाइस क्या है, सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, ये सब आपको यहाँ पर पढ़ाया जाएगा इस चैप्टर के अंतर्गत। देन इसके बाद जो सेकंड चैप्टर है जिसका नाम है इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम, कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, टास्क बार क्या होता है, ठीक है, एंड आपका लैपटॉप क्या है, डेस्कटॉप क्या है, ठीक है, आइकॉन क्या होते हैं, रनिंग एंड एप्लीकेशन क्या होता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इन सब के बारे में बताया जाएगा इस चैप्टर के अंतर्गत। और आपका जो टाइप्स ऑफ फाइल एक्सटेंशन है, यहाँ से आपके पार्ट वन में एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, तो ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। देन इसके बाद जो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा थर्ड चैप्टर वर्ड प्रोसेसिंग। आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि जो ये पीडीएफ है इसका ये पोर्शन हाईलाइट क्यों किया गया है येलो कलर से, तो इसका मीन्स ये है कि आपको चैनल पर इन टॉपिक्स के वीडियोस मिल जाएंगे जो आपको यहाँ पर हाईलाइट दिख रहे हैं। लेकिन मैं आप लोगों के लिए m1r5 की क्लास जल्द ही बिल्कुल फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट करने वाला हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आप लोग अगर चाहें तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल डिटेल में एक एक चीज़ को क्लियर करने का प्रयास करूँगा, ठीक है, ताकि आपको आसानी समझ में आ जाए। तो ये आपका ये तो ये आपका था थर्ड चैप्टर यानी कि वर्ड प्रोसेसिंग। इसके अंतर्गत आप लोग राइटर, जो आपका लिब्रे ऑफिस राइटर है उसके बारे में जानेंगे कि उसमें के अंतर्गत कौन-कौन से फंक्शंस हैं, कौन-कौन से ऑप्शंस होते हैं और उनका यूज़ क्या होता है, ठीक है। चलिए, तो ये आपका हो गया राइटर। देन इसके बाद आपका आता है स्प्रेडशीट, जिसको हम बोलते हैं कैल्क। क्या बोलते हैं? कैल्क, ठीक है। तो इसके अंतर्गत आप लोग सीखेंगे कैल्क क्या है, आखिर जो कैल्क है इसके कौन-कौन से एलिमेंट होते हैं, सेल क्या होती है, फार्मूला क्या होते हैं, फंक्शन क्या होते हैं, चार्ट क्या होता है, तमाम सारी जानकारी आप लोग इस वीडियो में इस चैप्टर के अंतर्गत सीखेंगे। देन इसके बाद जो आपका नेक्स्ट चैप्टर है एंड दैट इज़ प्रेजेंटेशन, यानी कि इम्प्रेस, कि आप लोग जो पावर पॉइंट है यानी प्रेजेंटेशन है वो लोग वो आप लोग कैसे क्रिएट करेंगे, स्लाइड क्या होती है, लेआउट क्या होता है, टेम्पलेट क्या होता है, हेडर फुटर क्या होता है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर ये सब चीज़ें इस सॉफ्टवेयर के अंतर्गत सीखेंगे, इस चैप्टर के अंतर्गत सीखेंगे। देन इसके बाद जो आपका नेक्स्ट चैप्टर है and that is introduction to internet and W W W, कि इंटरनेट क्या है, डब्ल्यू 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 क्या है, लैन मैन वैन जो कि आपके नेटवर्क के टाइप हैं ये क्या होते हैं, आईपी एड्रेस क्या होता है, यूएसबी क्या होती है, ठीक है, ब्राउज़र क्या होते हैं, downloading, uploading, web page, print page, ये सब क्या होता है आप लोग इस वीडियो के अंदर, इस चैप्टर के अंतर्गत समझेंगे। देन इसके बाद अगर आप लोगों को इस ये पीडीएफ चाहिए syllabus की, तो अगर आप लोग चाहें तो आप इसको डायरेक्ट NIELIT की साइट से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर मैं आपको नीचे लिंक दे दूंगा तो आप लोग वहां से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। देन इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है that is email, social networking and e governance services, ठीक है, कि ईमेल क्या होता है, ईमेल को यूज़ कैसे करते हैं, ईमेल अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं, मेल बॉक्स में जो इनबॉक्स और आउटबॉक्स आउटबॉक्स होता है वो क्या होता है, ईमेल कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे सेंड करते हैं, ईमेल का रिप्लाई कैसे करते हैं, ई कॉमर्स क्या होता है, नेटवर्किंग साइट कौन कौन सी होती हैं, ब्लॉग क्या होता है, ई कॉमर्स क्या होता है, नेट एटिक्वेट क्या होता है, ई गवर्नेंस क्या होती है। तो आप लोग यहाँ पर इन सब टॉपिक्स के बारे में इस चैप्टर के अंतर्गत सीखेंगे। देन इसके बाद जो आपका सेकेंड लास्ट चैप्टर है and that is digital financial tools and applications, कि जो आपका ओटीपी होता है, यूपीआई क्या है, यूएसडीटी क्या है, पीओएफ पीओएस क्या है, एनईएफटी क्या होता है, आईएमपीएस क्या होता है, ठीक है, एईपीएस क्या है। तो आप लोग इनके बारे में जो आपके डिजिटल फाइनेंशियल टूल हैं और एप्लीकेशंस हैं उनके बारे में इस चैप्टर के अंतर्गत आप लोग सीखेंगे। देन इसके बाद जो लास्ट चैप्टर है and that is overview of future skills and cyber security, कि जो आपका IoT है, डेटा एनालिसिस है, क्लाउड कंप्यूटिंग, मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है, robotics process automation, cyber security, need of cyber security, आप लोग इन टॉपिक्स को इस वीडियो की इस चैप्टर के अंतर्गत पढ़ेंगे। सो गाइस ये आपका था डिटेल syllabus. अगर आप चाहें तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको तैयारी करने में आसानी रहे कि आपसे कोई भी टॉपिक मिस ना हो। आप एक काम करें, आपने जो बुक जो आपने कॉपी क्रिएट की है, कॉपी बनाई है, आप आप इन टॉपिक्स को लिख लें ताकि आपसे कोई भी टॉपिक मिस ना हो, ठीक है। तो अगर आप चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैं थोड़ा इसको सही ढंग से प्रेजेंट करने का प्रयास करता हूं ताकि आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने में दिक्कत ना हो, ठीक है। चलिए ये हो गया आपका, एंड ये हो गया, एंड इसके बाद ये, एंड ये और ये आपका पूरा हो गया syllabus. तो मैं आप लोगों के लिए इन m1r5 यानी कि IT tools and network basics की क्लास जल्दी स्टार्ट करने जा रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि बहुत सारे साथी हमारे साथ जुड़ सकें इस चैनल के माध्यम से। सो गाइस मैंने आप लोगों को जो m1r5 है इसका मॉडल पेपर कि आपके एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पेपर आपको देने को मिलेगा पहली बुक का, पहले पेपर का, वो कैसा रहेगा, उसमें किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पार्ट वन में कैसे आते हैं, पार्ट बी में कैसे आते हैं। तो मैंने आप लोगों को एक मॉडल पेपर सोल्यूशन के साथ में प्रोवाइड कराया है। तो अगर आपने इसको नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से उसको वॉच कर सकते हैं। सो गाइस मिलते हैं स्टूडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.